नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लेके आया हूँ STATISTICAL ASSISTANT का जीके सेक्शन, जिसका पोस्ट कोड था आठ सौ अठासी एट ट्रिपल एट। तो ये जो एग्ज़ाम हुआ था ये हुआ था अप्रैल 2021 में। तो जितने मैं आपको आंसर बताऊंगा ये आंसर होंगे फाइनल आंसर की के अकॉर्डिंग जो एच पी एस एस सी द्वारा प्रोवाइड करवाई गई है। तो ये है इसकी फाइनल आंसर की। तो फाइनल की as vetted by the expert panel. तो पोस्ट कोड आठ सौ अठासी और ये सीरीज़ ए है। तो चलिए शुरू करते हैं इसका जीके सेक्शन। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो था, geographical location of Himachal Pradesh is, तो हिमाचल प्रदेश का भौगोलिक स्थान क्या है? तो लोकेशन पूछी है इसमें, तो इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन ए आएगा, तीस डिग्री से लेके तैंतीस डिग्री उत्तर तथा पचहत्तर डिग्री से लेके उनासी डिग्री पूर्व। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है one twenty two, Himachal sex ratio of Himachal Pradesh as per census two thousand eleven is, तो जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जो लिंग अनुपात है वो कितना है? तो काफ़ी बार मैंने पहले ही क्वेश्चन डिस्कस किया है, तो इसका आंसर है नौ सौ बहत्तर, नाइन सेवेंटी टू। और जो जनसंख्या घनत्व है हिमाचल प्रदेश का वो है एक सौ तेईस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the largest artificial lake of Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो कल जो मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें क्वेश्चन आया था कि सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है, तब आंसर था रेणुका। लेकिन इसमें पूछा है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है, तो इसका आंसर आएगा option D none of these. तो सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? गोविंद सागर झील, जो कि कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में और सतलुज नदी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, गौरी देवी का टिब्बा is located in which district of Himachal Pradesh? तो गौरी देवी का टिब्बा हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में ये स्थित है? तो वन ट्वेंटी फोर का जो आंसर है ऑप्शन सी चंबा। तो फाइनल आंसर की मैं आंसर दिया है option C Chamba. Next question जो है वन ट्वेंटी फाइव है, Bhoranj sub division is located in which district of Himachal Pradesh? तो भोरंज उपमंडल हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में ये स्थित है? तो वन ट्वेंटी फाइव का है option D none of this. तो ये है डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारे पास, Phulej festival is celebrated in which district of Himachal Pradesh? तो फुलेज त्यौहार जो है हिमाचल प्रदेश में कौन से जिले में मनाया जाता है? ये डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है one twenty seven, Dungri fair is celebrated in which district of Himachal Pradesh? तो डुंगरी मेला हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में मनाया जाता है? तो वन ट्वेंटी सेवन का है ऑप्शन ए डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में, और ये लगता है देवी हिडिंबा की, देवी हिडिंबा की याद में। नेक्स्ट क्वेश्चन वन ट्वेंटी एट है, the youngest girl of Himachal Pradesh to scale mountain Mount Everest is, तो माउंट एवरेस्ट पर आ, माउंट एवरेस्ट पार करने वाली हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी लड़की कौन सी है? तो इसका आंसर जो है डिक्की डोलमा, वन ट्वेंटी एट का है ऑप्शन डी। और अभी हाल ही में क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि डिक्की डोलमा किस जिले से ये संबंधित है, तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि डिक्की डोलमा कौन से जिले से है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, आ, कौन हिमाचल प्रदेश में सबसे लंबी अवधि तक सेवा देने वाले मुख्यमंत्री हैं? तो 129 का आंसर है option C Virbhadra Singh. Next question 130 है, नेरटी शाहपुर संग्राम जो कब हुआ था? 1786 में। तो नेरटी शाहपुर संग्राम में कांगड़ा के राजा संसारचंद द्वितीय ने निम्नलिखित में से किसे हराया था? तो इसका जो आंसर दिया है ऑप्शन सी राज सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lord Mayo visited Shimla in which year? तो लॉर्ड मेयो ने किस वर्ष शिमला की यात्रा की? तो 131 का है ऑप्शन बी 1871 ईस्वी में। तो जो आंसर मैं आपको बता रहा हूँ आप उसी पे ध्यान दें, जो टिक लगे हैं इन पे आप ध्यान मत दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himalayan hill state regional council was formed in which year? तो हिमालय पर्वतीय राज्य प्रादेशिक परिषद की रचना कौन से वर्ष हुई? तो 132 का आंसर आएगा ऑप्शन डी 1946। नेक्स्ट क्वेश्चन है 133, who was the first chairman of Himachal Pradesh administrative tribunal? तो हिमाचल प्रदेश प्रशासनिक अधिकरण के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो 133 का जो आंसर है option A justice Hira Singh Thakur. तो न्यायमूर्ति हीरा सिंह ठाकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Neugal hydro electric project is constructed on which river of Himachal Pradesh? तो न्यूगल पन बिजली परियोजना हिमाचल प्रदेश की कौन सी नदी पे निर्मित है? 134 का है ऑप्शन सी ब्यास नदी पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेम्परेट, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, temperate forest research institute is located at which place of Himachal Pradesh? तो शीतोष्ण वन अनुसंधान संस्थान हिमाचल प्रदेश की किस जगह ये स्थित है? तो इसका जो आंसर है option A Shimla. Next question है, who is the author of recently published book reporting इन्हें प्रकाशित रिपोर्टिंग इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो 136 का है ऑप्शन बी प्रेम प्रकाश। तो ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन थे, तो दो, 2020 के पूछे गए हैं इसमें। तो करंट अफेयर्स के और जो रीजनिंग के क्वेश्चन है इन्हें मैं स्किप करता हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इंडियन हिस्ट्री के क्वेश्चन है। तो पहला है which is the Upaveda of Samaveda? तो सामवेद का उपवेद कौन सा है? तो सामवेद का उपवेद है गंधर्व वेद, ऑप्शन बी इसका जो है करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर 144 का ऑप्शन बी। धनुर् तो सामवेद का संबंध है संगीत से और सामवेद का उपवेद है गंधर्व। टोटल वेद कितने हैं हमारे पास? चार वेद। पहला है ऋग्वेद, तो ऋग्वेद का जो उपवेद है वो है आयुर्वेद। उसके बाद जो है यजुर्वेद, तो यजुर्वेद का जो उपवेद है वो है धनुर्वेद। और यजुर्वेद का जो संबंध है वो है कर्मकांडों से और यज्ञ की विधि से। चौथा जो है हमारे पास अथर्ववेद, तो अथर्ववेद का उपवेद है शिल्पवेद और अथर्ववेद का संबंध है जादू टोने से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which major rock edict of Ashoka is related to prohibition of animal sacrifice. तो अशोक के कौन से मुख्य शिलालेख का संबंध पशु बलि रोकने से है? तो 145 का जो आंसर दिया है ऑप्शन ए, मुख्य शिलालेख एक। तो अशोक से रिलेटेड कल भी आ, वीडियो में क्वेश्चन आया था, तो मैंने अशोक से रिलेटेड और भी क्वेश्चन डिस्कस किए थे, जैसे कलिंग का युद्ध कब हुआ था? कलिंग का युद्ध हुआ था दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, टू सिक्सटी वन बी सी। और अशोक का जो संबंध था वो था मौर्य साम्राज्य से, ये मौर्य वंश से। तो टोटल नंबर ऑफ इसके शिलालेख थे, बृहद शिलालेखों की संख्या थी चौदह, और चौदह में से जो तेरहवां था वो सबसे बड़ा था, और स्तंभ लेखों की संख्या थी तेरह, और इसमें सातवां जो था सबसे बड़ा था। और तेरहवां शिलालेख जो था इसका वो था कि क्वेश्चन इससे भी आता है कि किस शिलालेख से ज्ञात होता है कि अशोक ने दो सौ इकसठ बीसी में कलिंग कलिंग का युद्ध जीता, तो तेरहवें शिलालेख से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Govind was Gita Govinda book was written by, तो गीत गोविंद पुस्तक को किसने लिखा था? तो 146 का आंसर आएगा ऑप्शन सी आएगा जयदेव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, during the reign of which Mughal emperor painting reached at its zenith. तो कौन से मुगल शासन का, कौन से मुगल के, कौन से मुगल के शासन काल में चित्रकला अपने चरम बिंदु पर थी? तो 147 का आंसर है option B Jahangir. Next question है, मोपला विद्रोह किस वर्ष ये हुआ था? तो मोपला विद्रोह कब हुआ था ये? 1921 ईस्वी में। तो ये हुआ था केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 149, Indian National Congress split into two groups during which session. तो राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कौन से अधिवेशन के दौरान दो दलों में विभाजित हुई थी? तो ये हुई थी सूरत अधिवेशन 1907 में। तो नर्म दल और गर्म दल में ये विभाजित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन 150 है, Pannalal Ghosh is associated with which musical instrument. तो पन्नालाल घोष का संबंध जो है कौन से संगीत वाद्य से है? तो 150 का आंसर है ऑप्शन सी बांसुरी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which planet has fastest rotation in solar system. तो सौर परिवार में कौन सा ग्रह जो है सबसे तेज परिभ्रमण करता है? तो 151 का आंसर है ऑप्शन डी बृहस्पति। तो इसमें पूछा है रोटेशन, फास्टेस्ट रोटेशन, तो इसका आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोरा मिस्ट्रल एंड सिरोको क्या है? तो ये क्या है? 152 का आंसर आएगा ऑप्शन सी स्थानीय पवनें। नेक्स्ट क्वेश्चन 153 है, grassland of Eurasian region is called. तो यूरेशियन क्षेत्र के घासस्थल को क्या कहा जाता है? तो 153 का आंसर है option A steppe, steppe. Next question 154 है, which Indian state has longest coast line. तो कौन से भारतीय राज्य की तटरेखा जो है सबसे लंबी है? तो 154 का जो आंसर है ऑप्शन डी गुजरात की।
और सबसे छोटी किसकी है? गोवा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the longest river of peninsular India तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो 155 का आंसर आएगा ऑप्शन सी गोदावरी। तो इसको वृद्ध गंगा भी कहा जाता है और ये निकलती है महाराष्ट्र के नासिक से। तो और महाराष्ट्र के नासिक में चोटी है त्र्यंबकम, कुछ ऐसा नाम है, त्र्यंबक चोटी, त्र्यंबकम चोटी। तो आपको याद रखना है कि ये निकलती है महाराष्ट्र के नासिक से। और इसकी जो मेन सहायक नदियाँ हैं वो हैं जैसे पेन गंगा, वेन गंगा, इंद्रावती। इसी में बात करूँगा महानदी की। तो महानदी तो महानदी की जो निकलती है ये निकलती है छत्तीसगढ़ से, छत्तीसगढ़ के दंडकारण्य पठार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is a plantation crop तो रोपण फसल कौन सी है? तो 156 का आंसर है ऑप्शन ए चाय। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है which articles of Indian constitution deal with the right against exploitation तो भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंध रखते हैं? तो 157 का आंसर दिया है आंसर की में ऑप्शन सी अनुच्छेद 23 तथा 24। तो फ्रेंड जो भी आप नेक्स्ट एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए जो मैं हाँ Pdf link जो है डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और साथ में final answer key का लिंक भी नीचे दे देता हूँ। तो आप इसका प्रिंट आउट निकाल के इन सभी का आप एक मतलब सेट बना सकते हैं क्वेश्चंस का, तो ताकि आप फिर जब रिवीजन करोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है joint session of parliament is presided over by which of the following तो निम्नलिखित में से कौन संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है? तो 158 का आंसर है ऑप्शन सी स्पीकर। और बुलाता कौन है? राष्ट्रपति। Next question which is Maharatna status company कौन सी कंपनी का मान महारत्न का है? 159 का आंसर है option D all of these. SAIL, GAIL और बेल ये तीनों महारत्न मतलब इनको इन कंपनी को महारत्न का दर्जा प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is used as shaving mirror तो 160 का आंसर आएगा आपका ऑप्शन बी आएगा कनकेव मिरर। तो शेविंग दर्पण कौन सा होता है? कनकेव मिरर। और लुकिंग ग्लास कौन सा होता है? वो प्लेन मिरर। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन 161 है water gas is a compose water gas is composed of तो भाप अंगार गैस बना होता है। तो 161 का आंसर आएगा option A carbon monoxide and hydrogen. और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 162 है हमारे पास, मीसल्स इज कॉज्ड बाई तो खसरा किसके कारण होता है? तो 162 का आंसर दिया है ऑप्शन बी वायरस से। तो एंटोनिम ऑफ सॉर्डिड इज तो 163 का जो आंसर दिया है final answer key में ऑप्शन सी दिया है जेनेरियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है 164, one word substitution for regard for others as a principle of action is तो 164 का आंसर दिया है option D. Next question 165 है I saw a pack of wolves roaming around the forest. Next question 166 है meaning of the idiom too vague description is तो 166 का आंसर दिया है option C beyond one's power to describe adequately. Next question 167 का है, हाँ ग्रामगत में समास कौन सा है? तो 167 का आंसर दिया है ऑप्शन डी तत्पुरुष। नेक्स्ट क्वेश्चन नेता का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो 168 का दिया है ऑप्शन ए अगुवा। तो नेता का पर्यायवाची शब्द दिया है अगुवा। नेक्स्ट क्वेश्चन 169 नाक रगड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका दिया है ऑप्शन डी, अधीन होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो लेने की चाह रखता हो के लिए उपयुक्त शब्द कौन सा है, कौन सा है? तो 170 का है ऑप्शन बी, लिप्सू। तो फ्रेंड्स ये था GK section statistical assistant 888 का। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया है पीडीएफ का, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही final answer key का लिंक भी आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपके आने वाले एग्ज़ाम में क्वेश्चन ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे।